राजनीति विज्ञान विषय में हम लोग सतहत्तरवां प्रश्न पत्र हल कर रहे थे। इस प्रश्न पत्र के पहले भाग में हमने एक से लेकर पच्चीस तक के प्रश्नों का अध्ययन किया। अब हम इसके दूसरे भाग में 26 से लेकर 50 तक के प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। छब्बीसवां प्रश्न है, ए थ्योरी ऑफ जस्टिस पुस्तक का केंद्रभूत तर्क है। ए थ्योरी ऑफ जस्टिस पुस्तक जॉन रॉल्स के द्वारा लिखी गई है। इसके विकल्प हैं न्याय अवसरों की समानता के अतिरिक्त और कुछ नहीं। दूसरा है नागरिक स्वतंत्रताएं और राजनीतिक अधिकार न्याय की आवश्यक दशाएं हैं। तीसरा है सामाजिक और आर्थिक असमानताएं उसी दशा में न्यायोचित मानी जा सकती हैं जबकि वे अल्प अनुग्रहित व्यक्ति के हित में हैं। चौथा है न्याय का अर्थ कानून का शासन और कार्यपालिका की सर्वोच्चता से है। जब हम जॉन रॉल्स की ए थ्योरी ऑफ जस्टिस को पढ़ते हैं तो उन्होंने अंतर सिद्धांत के द्वारा सामाजिक और आर्थिक असमानताओं को सही बताया और इन्हें तब तक न्यायोचित माना जब तक कि वे अल्प अनुग्रहित व्यक्ति के हित में हैं। यानी कि यहाँ पर विकल्प ग सामाजिक और आर्थिक असमानताएं उसी दशा में न्यायोचित मानी जा सकती हैं जबकि वे अल्प अनुग्रहित व्यक्ति के हित में हैं। यह प्रश्न महत्वपूर्ण है, आप इस प्रश्न के उत्तर को नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है सत्ताईसवां प्रश्न, व्यवस्थापिका को अधिक जनप्रतिनिध्यात्मक बनाने के लिए जे एस मिल ने संस्तुत की, यानी कि जन जॉन स्टुअर्ट मिल ने व्यवस्थापिका को अधिक रिप्रेजेंटेटिव बनाने के लिए क्या सुझाव दिए। इसके विकल्प हैं आनुपातिक प्रतिनिधित्व के, दूसरा है महिला मताधिकार के, तीसरा है शिक्षितों के लिए बहुल मताधिकार की और चौथा है उपरोक्त सभी की। जब हम जॉन स्टुअर्ट मिल की विचारधारा को पढ़ते हैं तो वे रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट को सही मानते हैं। इसके तहत उन्होंने आनुपातिक प्रतिनिधित्व को सही माना, महिला मताधिकार के पक्षधर रहे हैं और शिक्षितों के लिए वे प्लूरल वोटिंग यानी कि भारित मताधिकार या भारित मत के पक्षधर हैं। यानी कि यहाँ पर विकल्प क ख ग तीनों सही हैं, यानी कि विकल्प घ उपरोक्त सभी सही हैं। अट्ठाईसवां प्रश्न है, निम्नांकित में से किसने रात्रि प्रहरी राज्य की अवधारणा प्रस्तुत की, यानी कि वह कौन सा विचारक है जो रात्रि प्रहरी राज्य को सही मानता है। इसके विकल्प हैं एफ ए है, दूसरा है जॉन रॉल्स, तीसरा है रॉबर्ट नॉजिक, चौथा है उपरोक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर है रॉबर्ट नॉजिक। रॉबर्ट नॉजिक न्यूनतम राज्य या मिनिमल स्टेट्स के पक्षधर हैं। उन्होंने राज्य की भूमिका को कम से कम करते हुए इसे सिर्फ रात्रि प्रहरी राज्य तक सीमित रहने की अनुशंसा की है।
उनतीसवां प्रश्न है, इस विचार की वकालत किसने की है कि जनता का शासन एक कल्पना यानी कि मिथ है, कुछ लोगों का शासन हकीकत है? यानी कि वह कौन सी विचारधारा है जो यह मानती है कि जनता का शासन एक कल्पना है, मिथ है, यानी कि भ्रम है, जबकि शासन तो कुछ ही लोग करते हैं। इसके विकल्प हैं बहुलवादी, दूसरा है स्वतंत्रतावादी, तीसरा है संविदावादी, चौथा है अभिजनवादी। यह विचारधारा इलिट थ्योरिस्ट यानी कि अभिजनवादियों की है। यहाँ पर विकल्प घ सही है। तीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कल्याणकारी राज्य की प्राप्ति में बाधक होता है? यानी कि वह कौन सी बात है जो एक वेलफेयर स्टेट के लिए कहीं ना कहीं बाधा के रूप में काम करती है? इसके विकल्प हैं आर्थिक समृद्धि यानी कि इकोनॉमिक ग्रोथ, दूसरा है जनसंख्या आधिक्य, तीसरा है समाज सेवा का अधिनियम, चौथा है धन का समान वितरण। यानी कि जब हम इन विकल्पों को देखते हैं, यहाँ पर आर्थिक समृद्धि यानी कि समाज में इकोनॉमिक ग्रोथ हो, ये बिल्कुल सही है, इससे एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना हो सकती है। दूसरा जो विकल्प है जनसंख्या आधिक्य यानी कि जनसंख्या का बढ़ना कहीं ना कहीं यह वेलफेयर स्टेट के लिए बाधा है, जबकि समाज सेवा का अधिनियम और धन का समान वितरण या समाज वितरण यह भी सही है। यानी कि यहाँ पर विकल्प ख जनसंख्या आधिक्य यानी कि जनसंख्या का बढ़ना कल्याणकारी राज्य के लिए सही नहीं है। इकतीसवां प्रश्न है, ग्रामसी के अनुसार नागरिक समाज यानी कि जो सिविल सोसाइटी है मुख्यतः किसकी उत्पत्ति से जुड़ा है? इसके विकल्प हैं प्रपीड़न, दूसरा है शोषण, तीसरा है सहमति, चौथा है असहमति। ग्रामसी यानी कि एंटोनियो ग्रामसी के अनुसार नागरिक समाज सहमत पर की उत्पत्ति से जुड़ा हुआ है, यानी कि यहाँ पर विकल्प गौ सहमत सही है। बत्तीसवां प्रश्न है, असहयोग आंदोलन इसलिए वापस लिया गया कि पहला, इसका उद्देश्य प्राप्त हो चुका था, दूसरा, इससे यह पता चलने लगा कि लोग हिंसा के प्रयोग को ज्यादा महत्व या वरीयता देने लगे थे, तीसरा, ब्रिटिश सरकार भारतीय नेताओं से बातचीत करने के लिए तैयार हो गई थी, चौथा, उपरोक्त में से कोई नहीं। जब हम अशोक असहयोग आंदोलन को वापस लेने की बात को देखते हैं तो जब गांधी जी को ऐसा लगा कि कहीं ना कहीं लोग हिंसा का सहारा ले रहे हैं, उन्होंने 5 फरवरी 1922 की चौरी चौरा का जो की घटना हुई थी उसके कारण असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था। यानी कि यहाँ पर विकल्प ख, इससे यह पता चलने लगा कि लोग हिंसा के प्रयोग को ज्यादा महत्व या वरीयता देने लगे थे, जबकि गांधी जी अहिंसा के पुजारी थे और वह आजादी यानी कि स्वतंत्रता की प्राप्ति के लिए किसी भी प्रकार से हिंसा का सहारा लेने के पक्षधर नहीं थे।
तैंतीसवां प्रश्न है, अपने किस अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने यह नारा दिया कि विभाजन करो और यहाँ से जाओ? इसके विकल्प हैं लाहौर 1940, कराची 1933, तीसरा है लखनऊ 1931, चौथा है कराची 1943। इसका सही उत्तर है कराची 1943। इस अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने विभाजन करो और यहाँ से जाओ का नारा दिया। चौंतीसवां प्रश्न है, अधिकार जो कानूनी रूप से जो कानूनी अधिकार के रूप में तो हैं किंतु संवैधानिक अधिकार के रूप में नहीं है, वह है। यानी कि हमें निम्न अधिकारों में से बताना है जिसका स्वरूप कानूनी तो है लेकिन वह संवैधानिक अधिकार नहीं है। इसके विकल्प हैं, पहला है अबाध भ्रमण की स्वतंत्रता, दूसरा है शोषण के विरुद्ध अधिकार, तीसरा है अल्पसंख्यक वर्गों के शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना का अधिकार, चौथा है संपत्ति का अधिकार। जब हम पहले अधिकार को देखते हैं तो यह स्वतंत्रता के अधिकार में आता है, अबाध यानी कि बिना किसी बाधा के भ्रमण का अधिकार। दूसरा शोषण के विरुद्ध अधिकार, यह अनुच्छेद 23 से 24 में आता है। वहीं अल्पसंख्यक वर्गों के वर्गों के शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना का अधिकार उनतीस तीस में है। यानी कि पहले तीन मौलिक अधिकार हैं लेकिन संपत्ति का अधिकार कानूनी अधिकार है, यानी कि इसका विकल्प घ सही है। पैंतीसवां प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र की भूमिका में वृद्धि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की एक नवीन प्रवृत्ति है तथा ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म के तहत संयुक्त राष्ट्र ने, हमें बताना है कि संयुक्त राष्ट्र ने ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म कहाँ चलाया। इसके विकल्प हैं नामीबिया को स्वतंत्रता दिलाई, दूसरा है अफगानिस्तान में शांति सेनाएं भेजी, तीसरा है कुवैत को इराक से स्वतंत्र कराया, चौथा है ईरान इराक युद्ध समाप्त कराया। जब हम ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म को देखते हैं, जब इराक ने कुवैत पर कब्जा किया था तो कुवैत को मुक्त करने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ ने ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म के तहत कार्रवाई की थी। यहाँ पर विकल्प गौ सही है। यह वर्ष 1990 की घटना है। अगला प्रश्न है छत्तीसवां, राजनीतिक विचारक जिसने राजनीतिक विकास की अवस्थाएं बताने के साथ साथ राजनीतिक पतन की भी चर्चा की, वह हैं। इसके विकल्प हैं Lucian Pye, Huntington, David Easton, Almond. इसका सही उत्तर है हंटिंगटन। हंटिंगटन ने राजनीतिक विकास की अवस्थाओं के साथ साथ राजनीतिक पतन की भी चर्चा की। सैंतीसवां प्रश्न है, सच्ची गुटनिरपेक्षता की विदेश नीति का जिनके द्वारा अनुसरण किया गया वे थे। इसके विकल्प हैं जवाहरलाल नेहरू, मोरारजी देसाई, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी। भारतीय प्रधानमंत्रियों में मोरारजी देसाई की जो विदेश नीति थी उसे हम सच्ची गुटनिरपेक्षता की नीति कहते हैं। यहाँ पर विकल्प ख सही है।
अड़तीसवां प्रश्न है, प्रन्यास सिद्धांत से तात्पर्य है, यानी कि ट्रस्टीशिप सिद्धांत से क्या तात्पर्य है? इसके विकल्प हैं, संपत्ति चोरी है, दूसरा है निजी संपत्ति का अंत, तीसरा है उत्पादन के साधनों पर राज्य का स्वामित्व, चौथा है धन को समाज की धरोहर समझना। जब हम गांधी जी के प्रन्यास सिद्धांत यानी कि ट्रस्टीशिप सिद्धांत को देखते हैं तो उन्होंने कहा था कि निजी संपत्ति होनी चाहिए, लेकिन इसे समाज के धरोहर के रूप में समझना चाहिए, यानी कि विकल्प घ, धन को समाज की धरोहर समझना गांधी जी के ट्रस्टीशिप यानी कि प्रन्यास सिद्धांत से संबंधित है। उनतालीसवां प्रश्न है, लक्षण जो सूची प्रणाली का तो है किंतु एकल संक्रमणी प्रणाली का नहीं है, वह है। इसके विकल्प हैं, पहला है यह आनुपातिक प्रणाली है, दूसरा है इस प्रणाली में बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र होते हैं, तीसरा है निर्वाचन अंक यानी कि कोटा ज्ञात किया जाता है, चौथा है मत दल को दिए जाते हैं, व्यक्तिगत उम्मीदवारों को नहीं। जब हम सूची प्रणाली यानी कि लिस्ट सिस्टम को देखते हैं तो यह आनुपातिक प्रणाली पर आधारित होता है, यह बिल्कुल सही है। इसमें भी बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र होते हैं, यह भी सही है। तीसरा, यह कोटा यानी कि इसमें भी जो प्रत्याशी हैं उन्हें एक निश्चित कोटा प्राप्त करना होता है। चौथा है मत दल को दिए जाते हैं, व्यक्तिगत उम्मीदवारों को नहीं, यह बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पर जो देखते हैं हम जो सूची प्रणाली है उसमें मत दल को दिए जाते हैं, व्यक्तिगत उम्मीदवारों को नहीं। यही जो है सूची प्रणाली और एकल संक्रमण प्रणाली का भेद है। बाकी आनुपातिक प्रणाली, बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र और कोटा, ये सूची प्रणाली और संक्रमण प्रणाली दोनों में ही पाए जाते हैं। लेकिन जो अगला है कि सूची प्रणाली में जो मत होते हैं वह दल को दिए जाते हैं, किंतु एकल संक्रमण प्रणाली में जो है व्यक्तिगत उम्मीदवारों को दिए जाते हैं। यहाँ पर विकल्प घ इन दोनों का भेद है। चालीसवां प्रश्न है, जिस सिद्धांत ने फ्रांस और अमेरिका की क्रांति के जन्म दिया वह क्या है? इसके विकल्प हैं अधिकारों का वैधानिक सिद्धांत, दूसरा है अधिकारों का प्राकृतिक सिद्धांत, तीसरा है समाज कल्याण, चौथा है अधिकारों का ऐतिहासिक सिद्धांत। वह सिद्धांत जो फ्रांस और अमेरिका की क्रांति का जन्मदाता माना जाता है उसे हम अधिकारों का प्राकृतिक सिद्धांत यानी कि नेचुरल राइट्स की जो थ्योरी है वह मानी जाती है। यहाँ पर विकल्प ख सही है। इकतालीसवां प्रश्न है, यदि संप्रभुत्ता के विचार का सदैव के लिए त्याग कर दिया जाए तो राजनीति विज्ञान के प्रति एक बहुत बड़ी सेवा होगी। यह कथन किस विचारक का है? इसके विकल्प हैं G D H Cole, sir Henry Maine, Laski, Robert Dahl. इसका सही उत्तर है लास्की। हेरोल्ड लास्की जो कि एक बहुलवादी विचारक हैं, उनका मानना है यदि संप्रभुत्ता के विचार का सदैव के लिए त्याग कर दिया जाए तो राजनीति विज्ञान के प्रति एक बहुत बड़ी सेवा होगी। यहाँ पर विकल्प ग सही है। बयालीसवां प्रश्न है।
उच्चतर द्वारा निम्नतर को दिया गया आदेश ही कानून है, यह विचार दिया गया है। इसके विकल्प हैं, पहला है वास्तविक संप्रभुता के सिद्धांत द्वारा, दूसरा है लोक प्रभुता के सिद्धांत द्वारा, तीसरा है वैधानिक संप्रभुता के सिद्धांत द्वारा, चौथा है राजनीतिक संप्रभुता के सिद्धांत द्वारा। उच्चतर द्वारा निम्नतर को जो आदेश दिया जाता है उसे हम वैधानिक यानी कि लीगल सोवरेनिटी कहते हैं। यानी कि यहाँ पर विकल्प गौ वैधानिक संप्रभुता के सिद्धांत के द्वारा यह आदेश दिया जाता है। यहाँ पर विकल्प गौ सही है। ऑस्टिन वैधानिक संप्रभुता के संपादक हैं या हम कह सकते हैं उन्होंने इसको प्रतिपादित किया था। तैतालीसवां प्रश्न है, वह लक्षण जो राजनीति विज्ञान के परंपरागत दृष्टिकोण में तो विद्यमान नहीं है किंतु आधुनिक दृष्टिकोण में विद्यमान है वह है। यानी कि राजनीति विज्ञान के परंपरागत अप्रोच में यह नहीं पाया जाता है, लेकिन आधुनिक जितने भी अप्रोच हैं उनमें यह लक्षण पाया जाता है। इसके विकल्प हैं, पहला है मूल्यों पर विशेष बल, दूसरा दूसरा है अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण, तीसरा है आदर्शात्मक पक्ष पर बल, चौथा है राजनीतिक संस्थाओं का अध्ययन। जब हम इन सभी विकल्पों को देखते हैं तो अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण यानी कि इंटर डिसिप्लिनरी अप्रोच यह परंपरागत दृष्टिकोण में नहीं है, लेकिन आधुनिक दृष्टिकोण अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण पर आधारित है। यहाँ पर विकल्प ख सही है। चौवालीसवां प्रश्न है, न्यायिक पुनरावलोकन न्यायालय की वह शक्ति है जिससे वह असंवैधानिक घोषित करता है। यानी कि जो हमारे यहाँ न्यायपालिका के पास जुडिशियल रिव्यू की शक्ति है उसके तहत वह क्या असंवैधानिक घोषित कर सकता है। पहला, विधायिका द्वारा निर्मित किसी भी कानून को, दूसरा, कार्यपालिका के किसी भी कानून को, तीसरा, निम्न न्यायालय के किसी भी निर्णय को, चौथा है विधायिका के किसी भी अधिनियम अथवा कार्यपालिका के किसी भी आदेश को। जब हम जुडिशियल रिव्यू की बात करते हैं तो न्यायपालिका के पास यह शक्ति होती है कि वह विधायिका के किसी भी अधिनियम या कार्यपालिका के किसी भी आदेश को असंवैधानिक घोषित कर सकता है। यहाँ पर विकल्प घ सही है। पैंतालीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? हमें यहाँ पर अनुच्छेद दिए हैं और उनसे संबंधित बातें दी हैं। पहला है अनुच्छेद 143 सर्वोच्च न्यायालय की सलाहकारी अधिकारिता। दूसरा है अनुच्छेद 136 अपील के सर्वोच्च न्यायालय की विशेष इजाजत। तीसरा है अनुच्छेद 141 सर्वोच्च न्यायालय की रिट जारी करने की शक्ति। चौथा है अनुच्छेद 226 उच्च न्यायालय की रिट जारी करने की शक्ति। जब हम पहले विकल्प को देखते हैं अनुच्छेद 143, इसके तहत सर्वोच्च न्यायालय को सलाहकारी शक्ति दी गई है, सलाहकारी अधिकारिता है। इसके तहत वह राष्ट्रपति को सलाह दे सकता है।
दूसरा, अनुच्छेद 136 अपील के सर्वोच्च न्यायालय की विशेष इजाजत, यह भी बिल्कुल सही है, लेकिन अनुच्छेद 141 यहाँ पर सही नहीं दिया गया है। अनुच्छेद 141 जो है वह यह कहता है कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित विधि का सभी न्यायालयों पर आबद्ध कर होना, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय का कोई भी निर्णय है वह नीचे के सभी न्यायालयों पर लागू होगा। और जो सर्वोच्च न्यायालय की रिट जारी करने की शक्ति है वह अनुच्छेद 32 में दी गई है, इसलिए यहाँ पर विकल्प ग ठीक नहीं है। और घ अनुच्छेद 226 उच्च न्यायालय की रिट जारी करने की शक्ति, यह सही है। हम जानते हैं कि अनुच्छेद 32 के तहत सर्वोच्च न्यायालय को रिट जारी करने की शक्ति है और अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय को रिट जारी करने की शक्ति दी गई है। इस प्रश्न की व्याख्या को आप ध्यान से देख सकते हैं। अगला प्रश्न है छियालीसवां प्रश्न, आसियान की राजनीतिक एवं रक्षा व्यवस्था से संबंधित आसियान क्षेत्रीय फोरम, जिसे हम आसियान रीजनल फोरम एआरएफ कहते हैं, की सदस्यता पाने में भारत को कब सफलता मिली? इसके विकल्प हैं उन्नीस सौ तिरानबे, उन्नीस सौ पिचानबे, उन्नीस सौ सत्तानबे, उन्नीस सौ छियानबे। इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ छियानबे। भारत आसियान क्षेत्रीय फोरम यानी कि आसियान रीजनल फोरम का सदस्य उन्नीस सौ छियानबे में बना था। सैंतालीसवां प्रश्न है, बीसवीं शताब्दी के आरंभ में राजनीति के समूह सिद्धांत यानी कि ग्रुप थ्योरी ऑफ पॉलिटिक्स का प्रतिपादन किसने किया? यानी कि वह कौन सा विचारक है जिसने बीसवीं शताब्दी के आरंभ में ही राजनीति के समूह सिद्धांत को प्रतिपादित किया? इसके विकल्प हैं A F Bentley, Robert Dahl, Charles Merriam, David Easton. इसका सही उत्तर है A F Bentley. A F Bentley ने द प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट नामक पुस्तक लिखी थी, उसमें उन्होंने राजनीति के समूह सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। अड़चालीसवां प्रश्न है, राजनीतिक दल की संरचना के संबंध में किसने काकस, शाखा, सेल और मिलिशिया में वर्गीकृत किया है? इसके विकल्प हैं सार्टोरी, कार्ल मार्क्स, लेनिन, दुवर्जर। इसका सही उत्तर है दुवर्जर। दुवर्जर ने राजनीतिक दलों को संरचना के संबंध में चार भागों में यानी कि काकस, शाखा, सेल और मिलिशिया में वर्गीकृत किया है। उनपचासवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन राजनीति शास्त्र के अध्ययन का परंपरागत उपागम है? यानी कि जो राजनीति शास्त्र का ट्रेडिशनल अप्रोच है वह कौन सा है? इसके विकल्प हैं, पहला है संरचनात्मक प्रकार्यात्मक उपागम, दूसरा है व्यवस्था उपागम, तीसरा है संस्थात्मक उपागम, चौथा है व्यवहारवादी उपागम। इसका सही उत्तर है संस्थात्मक उपागम, यानी कि जो इंस्टीट्यूशनल अप्रोच है वह राजनीति शास्त्र के अध्ययन का परंपरागत यानी कि ट्रेडिशनल अप्रोच है, यानी कि यहाँ पर विकल्प ग सही उत्तर है। पचासवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के किस संशोधन से 1950 के दशक में राज्यों का पुनर्गठन किया था? इसके विकल्प हैं द्वितीय संशोधन, सप्तम संशोधन, अष्टम संशोधन, चतुर्थ संशोधन। इसका सही उत्तर है सप्तम संशोधन। हम जानते हैं कि जब मूल संविधान बना था तो उसमें भारत को चार भागों में विभाजित किया था, क, ख, ग, घ। परंतु जब सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था, इसके बाद भारत को तीन भागों में, यानी कि राज्य क्षेत्र, संघ क्षेत्र और अन्य राज्य क्षेत्र जो कि अर्जित किए जाए में विभाजित किया गया था। उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन आयोग भी गठित किया गया था। उसकी रिपोर्ट के अनुसार ही इनको तीन भागों में, यानी कि राज्य क्षेत्र, संघ क्षेत्र और अन्य राज्य क्षेत्र में अर्जित किए गए हैं जो उसमें विभाजित किया गया था। उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग ने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ छप्पन में सौंपी थी। आज के इस प्रश्न पत्र में हमने 50 बहुविकल्पी प्रश्नों का अध्ययन किया। इसके पहले भाग में हमने 1 से 25 तक के प्रश्नों का अध्ययन किया था। आज हमने 26 से लेकर 50 तक के प्रश्नों का अध्ययन किया। आप इसी तरह से हमारे चैनल पर बने रहें। हम अन्य अभ्यास प्रश्न पत्रों में भी महत्वपूर्ण प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। आज के प्रश्न पत्र में इतना ही। धन्यवाद।